हेलो दोस्तों, आपको हमारे चैनल Shubh Labh GK Classes में स्वागत है। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। आज है 21 मई 2023, आज की इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को डिस्कस करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय प्रवासन संगठन यानी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर माइग्रेशन का अगला महानिदेशक किसे चुना गया है? और इसका सही आंसर है एमी पॉप, यानी एमी पॉप को अंतर्राष्ट्रीय प्रवासन संगठन का अगला महानिदेशक चुना गया है, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा A Amy Pope. International organisation for migration का हेडक्वार्टर कहाँ है? जेनेवा, स्विट्जरलैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन, कर्नाटक के नए उप मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ लिया है? और इसका सही आंसर है डी के शिवकुमार, यानी डी के शिवकुमार ने कर्नाटक के नए उप मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लिया है, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा C D K Shivakumar. Next question, चौथा राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022 के लिए सर्वश्रेष्ठ राज्य श्रेणी में कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर है? और इसका सही आंसर है मध्य प्रदेश, यानी मध्य प्रदेश चौथा राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022 के लिए सर्वश्रेष्ठ राज्य के श्रेणी में प्रथम स्थान पर है, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा बी मध्य प्रदेश। द्वितीय स्थान पर कौन है? द्वितीय स्थान पर ओडिशा और तृतीय स्थान पर आंध्र प्रदेश और बिहार है। चौथा राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022 के लिए सर्वश्रेष्ठ जिला श्रेणी में ओडिशा के गंजाम को पहला पुरस्कार मिला है और राष्ट्रीय पहला राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2018 में जल शक्ति मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया था। Next question, online food delivery platform Zomato ने किसे अपने फूड ऑर्डरिंग और डिलीवरी कारोबार में मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया है? और इसका सही आंसर है राकेश रंजन, यानी राकेश रंजन को online food delivery platform Zomato ने अपने फूड ऑर्डरिंग और डिलीवरी कारोबार में मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा A Rakesh Ranjan. Next question, India pharma and India medical device 2023 के आठवीं अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन कहां किया जाएगा? और इसका सही आंसर है नई दिल्ली, यानी India pharma and India medical device 2023 के आठवीं अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन नई दिल्ली में किया जाएगा, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा डी नई दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन, गरीबों को मुफ्त इंटरनेट प्रदान करने के लिए किस राज्य सरकार ने के फोन परियोजना को 5 जून 2023 से शुरू करने जा रहा है? और इसका सही आंसर है केरल। यानी गरीबों को मुफ्त इंटरनेट प्रदान करने के लिए केरल राज्य सरकार ने के एफोन परियोजना को 5 जून 2023 से शुरू करने जा रहा है। और के फोन का फुल फॉर्म क्या होता है? केरल फाइबर ऑप्टिकल नेटवर्क। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा बी, केरल। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य की गेरबा मेगा परियोजना सालाना 50 मिलियन टन कोयला उत्पादन हासिल करने वाली देश की पहली खदान बन गई है? और इसका सही आंसर है छत्तीसगढ़। यानी छत्तीसगढ़ की गेबरा मेगा परियोजना सालाना 50 मिलियन टन कोयला उत्पादन हासिल करने वाली देश की पहली खदान बन गई है। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा ए, छत्तीसगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन, महिला वॉलीबॉल प्रतियोगिता काबा महिला चैलेंज कप 2023 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? और इसका सही आंसर है काठमांडू, नेपाल। यानी महिला वॉलीबॉल प्रतियोगिता काबा महिला चैलेंज कप 2023 का आयोजन काठमांडू, नेपाल में किया जाएगा। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा A, Kathmandu, Nepal. Volleyball federation of India के अध्यक्ष कौन है? अच्युत सामंत। नेक्स्ट क्वेश्चन, नागरिक उड्डयन में एशिया का सबसे बड़ा कार्यक्रम विंग इंडिया 2024 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? और इसका सही आंसर है हैदराबाद। यानी नागरिक उड्डयन में एशिया का सबसे बड़ा कार्यक्रम विंग इंडिया 2024 का आयोजन हैदराबाद में किया जाएगा। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा सी, हैदराबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन, नए संसद भवन यानी न्यू पार्लियामेंट हाउस का डिजाइन किसने तैयार किया है? और इसका सही आंसर है डॉक्टर बिमल पटेल। यानी डॉक्टर बिमल पटेल ने नए संसद भवन का डिजाइन तैयार किए हैं। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा B, doctor Bimal Patel. Next question, हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक ने कितने रुपए के नोटों की वापसी की घोषणा किया है? और इसका सही आंसर है 2000 रुपये। यानी हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक ने 2000 रुपये नोटों की वापसी की घोषणा किया है। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा डी, 2000 रुपये। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश के क्रिकेट के पूर्व कप्तान ब्रायन बूथ का निधन हो गया है? और इसका सही आंसर है ऑस्ट्रेलिया। यानी ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेट के पूर्व कप्तान ब्रायन बूथ का निधन हो गया है। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा सी, ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्यों ने घोषणा किया है कि वो एक करोड़ से अधिक ऐतिहासिक दस्तावेजों को संरक्षित करेगा? और इसका सही आंसर है बिहार। यानी बिहार राज्य ने घोषणा किया है कि वो एक करोड़ से अधिक ऐतिहासिक दस्तावेजों को संरक्षित करेगा, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा A Bihar. Next question, the golden years नामक पुस्तक के लेखक कौन है? और इसका सही आंसर है रास्किन बॉन्ड। यानी द गोल्डन ईयर्स नामक पुस्तक के लेखक रास्किन बॉन्ड है, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा A Ruskin Bond. Next question, संवाद और विकास के लिए विश्व संस्कृत विविधता दिवस 2023 कब मनाया जाता है? और इसका सही आंसर है 21 मई को। यानी संवाद और विकास के लिए विश्व सांस्कृतिक विविधता दिवस 2023 21 मई को मनाया जाएगा, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा डी 21 मई। अब करेंट अफेयर्स रिवीजन। Vedanta limited ने किसे नए मुख्य वित्तीय अधिकारी नियुक्त किया है? और इसका सही आंसर है सोनल श्रीवास्तव। किसे चीफ ऑफ स्टाफ पश्चिमी कमान नियुक्त किया गया है? Lieutenant general Devendra Sharma. वायुसेना के उप प्रमुख के रूप में किसने शपथ ग्रहण किया है? एयर मार्शल आशुतोष दीक्षित। केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी सीबीआई के नए निर्देशक कौन बने हैं? प्रवीण सूद। नेक्स्ट, भारत के बिरासीवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? प्रवीण बपुल्ला। पुलिस और fire games board of India के अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? विनोद मल्ल। ट्विटर के नए सीईओ कौन बने हैं? Linda Yaccarino. Pakistan cricket team के नए मुख्य कोच कौन बने हैं? Grant Bradburn. Next, Telangana के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव के मुख्य सलाहकार कौन बने हैं? सोमेश कुमार। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के महानिदेशक के अतिरिक्त प्रभार किसे दिया गया है? किशोर के बासा। पुमा इंडिया के प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? Karthik Balagopalan. Power finance corporation का अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? परमिंदर चोपड़ा। नेक्स्ट, दक्षिण एशिया युवा टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2023 का आयोजन भारत के किस राज्य में शुरू हुआ है? अरुणाचल प्रदेश। स्वच्छ पर्वत अभियान 2023 किस देश के सेना द्वारा शुरू किया गया अभियान है? नेपाल। भारत का नवीनतम फीफा रैंक क्या है? 101। किस मंत्रालय द्वारा मेरी लाइफ नामक एक मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया है? पर्यावरण मंत्रालय। नेक्स्ट।
और प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन यानी पिछले परीक्षाओं में पूछे गए जीके और जीके जीएस के प्रश्न। भारत में शिक्षा का मौलिक अधिकार कब लागू किया गया था? 1 अप्रैल 2010 में। स्वतंत्रता के समय भारत में कितनी रियासतें थी? पाँच सौ पैंसठ। वन्यजीव संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया था? 1972 में। टमाटर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? ऑक्सैलिक अम्ल। मानव शरीर में पारा के संचय से क्या रोग होता है? मीनमाता। नेक्स्ट, ऑप्टिकल फाइबर इनमें से किस सिद्धांत पर काम करता है? कुल आंतरिक परावर्तन। टूथपेस्ट को सफेद बनाने के लिए कौन से रसायन उपयोग किया जाता है? Titanium dioxide. मौर्य वंश के अंतिम राजा कौन थे? बृहद्रथ। मनरेगा योजना कब शुरू किया गया था? 2 फरवरी 2006 को। ये कुछ प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन थे। अगर आपको अच्छा लगा है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा।